Hello my friends, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम लिखने वाले हैं मंदिर पर 300 शब्दों में निबंध। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए दोस्तों, चलिए लिखना शुरू करते हैं। प्रस्तावना। भारतीय धर्मों में हिंदुओं के उपासना स्थल को मंदिर कहते हैं। मंदिर में स्थित देवी देवताओं की पूजा की जाती है। मंदिर पूरी दुनिया में मौजूद हैं। मंदिर को सबसे महत्वपूर्ण आध्यात्मिक और सांस्कृतिक स्थल माना जाता है। मंदिर का डिजाइन वास्तुकला, कार्य, धर्म, संस्कृति और ऐतिहासिक काल के आधार पर भिन्न हो सकते हैं। इतिहास। मंदिरों का निर्माण लगभग 4000 ईसा पूर्व में हुआ था। गुप्त काल में मंदिरों के निर्माण का विकास दिखाई देता है। ये संरचनाएं आमतौर पर मिट्टी की ईंटों से बनी होती थी और इनमें साधारण डिजाइन होते थे। समय के साथ मंदिर की वास्तुकला अधिक विस्तृत हो गई, जिसमें कई मंदिरों में कई कमरे, जटिल नक्काशी और सजावट शामिल है। हिंदू धर्म में मंदिर का महत्व। हिंदू धर्म में मंदिर धार्मिक जीवन में एक केंद्रीय भूमिका निभाते हैं। उन्हें देवी देवताओं का निवास माना जाता है। हिंदू मंदिरों में अक्सर विस्तृत नक्काशी और मूर्तियां के साथ पवित्र फूल, बगीचे और आंगन होते हैं। मंदिर एक पवित्र स्थल है जहां श्रद्धालु स्नान करके मंदिर जाते हैं। श्रद्धालु मंदिर जाकर देवी देवताओं की पूजा अर्चना करते हैं। श्रद्धालु देवी देवताओं को प्रसाद और फूल चढ़ाते हैं और उनसे आशीर्वाद लेते हैं। मंदिर में पंडित होते हैं जो भजन कीर्तन, पूजा पाठ आदि करते हैं। भारत के प्रसिद्ध मंदिर केदारनाथ मंदिर, बद्रीनाथ मंदिर, वैष्णो देवी मंदिर, काशी विश्वनाथ मंदिर, अक्षरधाम मंदिर, अमरनाथ मंदिर, महाकालेश्वर मंदिर, जगन्नाथपुरी मंदिर, कामाख्या मंदिर, कोणार्क सूर्य मंदिर, तिरुपति बालाजी मंदिर, सिद्धि विनायक मंदिर आदि। निष्कर्ष। मंदिर कई धार्मिक परंपराओं का एक मूलभूत हिस्सा हैं। मंदिर आध्यात्मिक और सांस्कृतिक जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। मंदिर परमात्मा से मानवीय संबंध के एक शक्तिशाली प्रतीक के रूप में काम करते हैं। पर्यटक विभिन्न संस्कृतियों का अनुभव करने और क्षेत्र के इतिहास और परंपराओं के बारे में जानने के लिए दुनिया भर के प्रसिद्ध मंदिरों में जाते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Best of luck.